नमस्कार दोस्तों स्वागत ते शोमस बेली जी की और एक हेलथ विडियो में इस विडियो में हम बात करने वाले हैं Asycloughanak Medication के बारे में, Asycloughanak या फिर Diclofenak यह ताइप का जो Medication से यह तारे medicines किस काम आता है Aciclofenac medicine अगर आपको přescribe किया गया है मतलब आपको कोई पेन है बाड़ी में या फिर inflammation, inflammatory कोई disease है इसी के कारण आपको प्रिस्क्राइब किया गया है तो आप जानिए कि Aciclofenac medication, Diclofenac medication क्यों दिया जाता है, इसका side effects क्या है, कैसे इसको इसको इस्तमाल करना है और कैसे ये medication का पहले चीज तो है कि सकारं दिया जाता है यह टाइप का मेडिकेशन यह एक पेइन रिलीव मेडिकेशन और इंफ्लामेशन रिलीव को हम अन्पी इंफलमीटरी डरग इनको भी बोलता है नोन सटेरोडल एंपी इंफ्लैमेटरी डरग यह क्लास के अंदर आधा g unions इंफ्लमेशन मतलब स्वेलिंग सुजन हो जाना स्वेलिंग रेडनेस पेन दर्द होना यह सारे चीज एक साथ आता जहां पर आप कहीं भी तरीका का आपको अगर इंटर्नल इंजूरी हो या फिर बाहर से भी कहीं पर घाव जैसा वहां पर आप देखो कि स्वेलिंग होगा लाल हो जागा जगा और वहां पर पेन दर्द होगा यह सारे चीज एक साथ आथा इस सारे प्रॉसेज एक साथ इसको इंफ्लमेशन कहते हैं इसका मतलब है आपके शरीर का इम्यून सिस्टम है वह काम कर रहा है उसका जो सेल से वह सेल्स कुछ ना कुछ केमिकल फैक्टर्स एसके वाजे से वहाँ पर जो है इस सारे के सारे प्रॉसेज होते हैं ऐसे दर्द होना लाल होना सुजन होगा स्वेलिक्टर्ण चीज एक साथ आता है जिसको हुँ इंफ्लमेटरी रिसपॉंस कहते हैं तो इनम्यूनकिकल फैक्टर्ज का दाई होता है किछ ना कुछ chemical factors जो response करता है तो chemical factors जो है वो भी आपका immune system का ही cell release करता है ऐसा कुछ factors होता है leucotrines, prostaglandines, histamines अलग-अलग type का होता है तो particularly leucotrines और prostaglandines बोलके कुछ-कुछ chemical factor होते हैं जो जाके यहाँ पर आपका यह inflammation करता है तो ऐसा medication है जो आपके inflammation को घटाता है और automatically inflammation घटाने के मतलब होता है बाहर से देखेंगे तो symptomatic relief आपको मिलेगा बगर आपकी pain दर्द थोड़ा-थोड़ा कम हो जाए वहाँ पर swelling है वह दीरे-दीरे कम होता रहेगा और लाल जो हो जागाता है जगा वह दीरे-दीरे कम होता रहेगा यह सारे चीज़ आप देख पाएंगे medication लेने के साथ साथ तो लोगों का यह हर वक्त ही बात होता है ना कि जब भी लोग ऐसा देखते हैं कि कुछ ना कुछ problem हा रहा है ऐसे inflammation ऐसे कुछ दर्ध तो पहली बात तो होता है कि आप मेरा दर्ध कम कर दो ऐसे medication दर्ध कम हो जाए तो दर्ध कम होने की कि आप सांस नहीं ले पा रहे हो जहां पर generally जिसको हम बोलते है अना फालैक्टिक कंडिशन तब जाके दिया जाता है क्योंकि स्टेरोइड लेना अच्छे बात नहीं होता है इसी के कारण non-steroidal anti-inflammatory drug काफी चर्चे में आता है क्योंकि वहाँ पर यह ड्रग जो पेन को moderate से high level of pain को regulate भी करता है और उसके साथ-साथ anti-inflammation property भी इसमें है अब यह जो ड्रग है यह कैसे काम काता है तो कि यह ड्रग 1992 से अप्रूफ किया गया था यूज़ करने के लिए तो यह particular type of drug जो है यह जो chemical factors होता है जो chemical factors हमारे immune system का cell release करता है जिसके कारण inflammation हो रहा है inflammatory response हो रहा है वैसा कुछ factors को यह block करता है जैसे कि एक factors का नाम मैंने बता है प्रोस्टाग्लैंडीन तो प्रोस्टाग्लैंडीन तयार होने के लिए शरीर के अंदर एक enzyme की ज़रूरत होता है जिसको हम बोलता है cycle oxygenase enzyme अब cycle oxygenase enzyme शरीर के अंदर प्रोस्टाग्लैंडीन तयार करता है उसके साथ जलन होना, पेन होना, रेडनेस, स्वेलिंग, सब कुछ एक साथ आएगा अब इसको प्रिवेंट करने के लिए ही ये ऐसे क्लोफिनेक मेडिकेशन है क्योंकि ये साइकलोग्सिजनेस को इनिविट करता है मतलब ये जो ड्रग है Ecyclofenac या फिर Diclofenac ये क्या करता है बेसिकली ये Cyclo Oxygenase Enzyme को काम करने से रोकता है तो Cyclo Oxygenase क्या करता था Prostaglandin मनाता था Prostaglandin क्या करता था Inflammation और Pain ये सारे चीज़ अब जब Prostaglandin ही तयार नहीं होगा क्योंकि Cyclo Oxygenase को Inevit इसको ब्लॉक करके रखा है कौन हमारे मेडिसिन ये ब्लॉक कर देगा Prostaglandin भी तैयार नहीं होगा और Prostaglandin नहीं होगा तो Automatically शरीर के अंदर ये जो Inflammatory response है ये धिरे-धिरे कम होते लगे तो ये ही होता है इस ड्रग का फंडा है ऐसे ही ये Aciclofenac, ये Diclofenac Medicine काम करता है तो अब बात कर लें थे कि Aciclofenac Medicine की side effects क्या तो कि Aciclofenac Medicine कोई भी Non-steroidal Anti-Infirmatory Drug Type का जो भी Medicine से Painkillers है यहाँ पर जिसको सिधी साधी Language में बोलते हैं Painkillers ये Painkiller Medication ये हर वक्त आपको खाने के साथ लेना होता है With food, खाने के बाद, खाने के साथ खाने के पहले आपको नहीं लेना है क्योंकि खाने से पहले अगर आप लेते हो तो आपके stomach related कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता है जैसे कि stomach में जलन होना Acidity हो जाना, heartburn उसके साथ, heartburn को ये acidity बोलते हैं यहाँ पर acid flow होना, acid reflux होना उसके साथ साथ आपको stomach में कुछ ना कुछ दर्द होना उसके साथ साथ digestion में problem रहना ये सारे के सारे issues So generally digestion related issues होते हैं ये digestion related issues होता है जब आप ये medications empty stomach लोगे, without food लोगे इसके कारण खाने के साथ ही ये medicine, खाना के साथ लेना है खाना के बिना ये medications नहीं लेना है आपको ये चीज़ आपको याद रखना है Otherwise, अगर खाने के साथ ये medicines लोगे तो side effects जो impact हो कम होता रहेगा तो generally इसी के कारण non-steroidal anti-inflammatory drug जब लिया जाता है खाने के साथ भी आप लो तो दिन में एक बार empty stomach में आप एक antacid ज़रूर लेना ये चीज़ हर वक दिया जाता है कि ये non-steroidal anti-inflammatory drug ये फिर कोई भी पेंकिलर का इन का ड्रग आप लो तो आप सुभा empty stomach एक antacid medication ले लेना जूएं प्राजोल में प्राजोल अलग-अलग ताइब के Drugs होते है उसके बार में बात करें अलग अलग प्रकार के होते हैं कोई भी टाइब को medications आप सब लेना है सुभा एक बस बाकी दिन में 2 ohs, al ag pro पेशेंट पर पर बात करें तो डोजेज भी डिपेंड करता है कि आप की कंडिशन क्या है उसके उपर लोग पेंड सही नहीं पाते है तो लोग एक ऐसे चीज और जो सहने पर भी depend करता है कि किसी pain एक score से determine किया जाता है pain score वा एक से 10 तक तो किसी इंसान के लिए एक ही चीज़ की एक ही amount को pain के लिए kis इंसान उसको 9 out of 10 बताएगा कोई इसको 5 out of 10 बताएगा तो उसको ऐसे डिपेंड करता है कि कितना pain अब ले सकते हो तो actually pain sensitivity की बात होता है वहाँ पर आपको देखना चाहिए कि कंडिशन क्या है उस हिसाब से आपको pain management क्योंकि pain killers अगर ज्यादा मात्रे में आप लोगे टॉप की kidney में serious impact आता है और liver में कोई problem या फिर kidney में कोई problem है तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए control करना चाहिए pain को दूसरी तरीके से कोई भी other without medication आपको treatment में focus करना चाहिए जैसे के कोई भी pain management अलग लग therapy होता है हमारे पास तो physical therapy में वो option है laser therapy में वो option है जिससे के हम pain को काफी हद तक reduce कर सकते हैं inflammation को तो within 5 minutes बहुत अच्छे तरीके से down कर सकते हो with the help of class 4 laser therapy जिसके लिए लग लग वीडियो इस चैनल पे available करवाएंगे दूसरे चैनल पे भी हम upload करते हैं आप दे सकते हो तो यह बात होता है pain management एक totally अलग पार्ट है मगर थोड़ा बहुत लेना एक दो ठीक है मगर उसके बाद ज्यादा मात्र में लेना यहां पर आपके kidney के लिए और liver के लिए completely यह खराब सावीज हो सकता है और एक चीज़ आपको बताना है अगर आप pain killer medication पे हो ज्यादा pain killer ले रहे हो तो वहाँ पर आपको adequate amount of water plenty of water लेना है liquid लेना है body में ज्यादा पानी पीना है ठीक है amount में पानी या फिर liquid जो content आप पी रहे हो अगर आपको coffee चलता है तो pain killer के तो और पर coffee बहुत अच्छा काम करता है तो medicine को down करके coffee ले सकते हो अगर coffee आपको चलता है तो सारे situation में तो आप coffee भी पी सकते हो वहाँ पे pain में थोड़ा बहुत मदद मिलता है particularly in pain of migraine in pain of headache यहाँ पे काम आता है तो आप बात करते हैं कि aciclophenic medication कब दिया जाता है किस-किस बीम आपको दिया जाता है तो दोनों कारण यूज किया जाता है तो दोनों कारण यूज किया जाता है मगर पेंकिलर पेंकिलर थोड़ा कम पेंसे लेकर moderate pain को डिल करता है तो वहाँ पर आपको दिया जाएगा मगर यह पेंकिलर जो है जिनरली कुछ complicated conditions जैसे के inflammatory pain full disease जो होता है जैसे के rheumotide arthritis हो गया ठीक है रुमोटाइड अर्थ्राइटीज जो एक immune autoimmune disease है उसमें भी inflammation होता है दर्द होता है वहाँ पी दिया जाता है और और यह एंकाइलोजिंग spondylitis में भी दिया जाता है तो अलग-अलग टाइप के complicated inflammatory disease में यह एक्साथ दिया जाता है अब कुछ-कुछ medication ऐसे भी आपको मिलेंगे जहां पर आपको दो चीज़ एक साथ पैरसीटमॉल और एक साथ मिलेगा तो combination treatment भी दिया जाता है बहुत पैरसीटमॉल और एक साथ दिया जाता है जो बहुत effective रहता है पेइन को reduce करने में क्योंकि कुछ-कुछ बीमारी में जब दर्द के साथ-साथ ऐसे बुखार भी होता है तो दोनों एक साथ काम करके उसको reduce करते हैं ठीक है तो यह बात होता है total idea about aciclofenac और diclofenac type of medicine वीडियो अच्छ लेगे तो वीडियो को like जरूर करना शेयर करना अपने दोस्तों के साथ कलीक के साथ family members के साथ क्योंकि health की जानकारी है जरूरी और चैनल को subscribe करें ताकि future में भी ऐसे वीडियो मिलता रहे थैंक्यू बाई